यदि आप इस वीडियो को देखना स्टार्ट कर चुके हैं तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कर दीजे ताकि मुझे आगे भी सी तरह की वीडियो बनाने के लिए मौटिवेशन बिलता रहे और यदि आप इस चैनल पर पहली बार आएं तो नीचे आरे रेड बेटन पर क्लिक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिए कम्ट्यूटर को हिंदी में संगणग भी कहा जाता है अब फ्रेंड्स हम बात करते हैं कि कम्ट्यूटर की फुल फॉर्म क्या है क्योंकि फ्रेंड्स कई बार हम से इंटर्व्य या एक्जाम में कम्ट्यूटर की फुल फॉर्म पूछ ली जाती है तो देखिए computer में इन 8 characters का मतलब क्या होता है तो computer देखिए 8 characters से मिलकर बना है तो यहाँ पर C का मतलब है Common, O for operating, M for machine, P for particularly, U for used for, P for technological, E for engineering कई जगव पर इसे education भी बोलते हैं और R for research और इन सब को अगर हम आपास में मिला दे तो क्या बन जाएगा Common operating machine particularly used for technological engineering research तो यह क्या है computer की full form है computer का invention charge waves ने किया था यानि computer का अविश्कार किस ने किया था charge waves ने किया था आपको इसे याद रखना है और इसे इन्होंने 1837 में बना लिया था तो जो year है वो देखिए आपको अलग-अलग website पे कई अलग मिल सकता है तो फ्रेंड जो first mechanical computer था उसे charge waves द्वारा ही बनाया गया था और इसका नाम था analytical engine ओके इसे भी आपको याद रखना है तो फ्रेंड देखिए यहां से भी important question पूछा जाता है कई government exam के अंदर वो है कि father of computer किसे का जाता है तो father of computer किसे का जाता है चार्द वेवेज को याद रखना है आपको अब फ्रेंड देखिए हम बात करते है generation of computer की यह बहुत important है समझना कई बार कई government exam में इससे questions आते हैं इसलिए आप इसे ध्यान से समझिए generation of computer मतलब computer की PD यहां यानि आज जिन computers को हम use कर रहे है वो computer हमें direct नहीं मिले हमें पहले कई तरह के computers को use करना पड़ा था तो वो कीन generations के computer थे उनके बारे में ही हमें जान रहे है तो जो सबसे पहली generation आई थी वो थी 1st generation अब यी 1st generation 1946 से 1959 तक रही और friends इस generation के अंदर CPU और memory के रूप में vacuum tube का use किया जाता था और vacuum tube की size काफी बड़ी होती थी और vacuum tube कई सारे use करने पड़ते थे इसलिए इन computers की जो size थी वो काफी बड़ी थी यानि एक कमरे के बरावर के computer हुआ करते थे आप image में भी देख सकते हैं ये जो computer थे ये computer unreliable थे लब ये विश्वशन ये नहीं थे इनके द्वारा जो result आता था उन पर विश्वास नहीं किया जा सकता था ये machine language support करते थे इन languages को cable scientist ही समझ सकते थे और इन computer को ज़्यादा तर scientist ही use करते थे क्योंकि इनकी जो cost थी वो बहुत ज़्यादा थी हर कोई इने खरीद नहीं सकता था तो friends ये जो computer थे ना ये बहुत ज़्यादा heat को generate करते थे कारण क्योंकि इनकी size काफी वड़ी थी तो friends इन computers को थंडा रखने के लिए air condition यानी AC की जुरत होती ही थी size काफी वड़ी थी इसलिए इन computers को उठा कर आप एक जगे से दूसरी जगे पर नहीं ले जा सकते थे इसलिए ये non portable केलाते थे और friends इस generation के जो computer थे उनमें input output device के रूप में punch card, paper tape और magnetic tape का use किया जाता था जो कि काफी slow थे तो friends इस generation के कुछ computer है जिनके नाम में आपको बता रहा हूं उनमें से एक है एनेक, एविक, IBM 701, IBM 650 तो ये क्या है इस generation के कुछ computer है आप friends हम बात करते हैं second generation की तो जो second generation है वो 1959 से लेकर 1965 तक चली ठीक है इस generation के बीच में जो भी computer थे वो सभी second generation के computer थे इस generation के अंदर vacuum tube की जगे transistor का use होता था अब vacuum tube और transistor में क्या था? size का difference था vacuum tube की size खाफी बड़ी थी जबकि transistor की size थोड़ी छोटी थी और transistor vacuum tube से थोड़े सस्ते भी होते थे और जो power consumption है वो भी कम करते थे इस वज़े से computer थोड़ा छोटा हो गया और first generation के मुकाबले second generation का जो computer था वो fast था air condition अभी भी second generation के computer में required था यह एसी आपको लगाना ही पड़ता था इस generation में देखिए बस एक अच्छी बात यह थी कि generation में high level languages भी use होने लगी जैसे कि faultran, COBOL और assembly language इस second generation के अंदर in language का use होने लगा यह computer first generation के मुकाबले थोड़े reliable थे मतलब इनसे जो result आता था उन पर थोड़ा विश्वास किया जा सकता था अगर compare करें हम first generation से तो और friends यह जो computer थे अभी भी कोश्ट ली थे इन्हें के वल scientist द्वारा ही use किया जा रहा था second generation में use होने वाले कुछ computer है जिनके नाम में आपको बता रहा हूँ वो है IBM 1620, IBM 1794, CDC 1604 यह सभी क्या है second generation के computer हैं और friends हम बात करतें third generation की third generation 1965 से 1971 तक चली इस generation के computer में IC यानि integrated circuit का use होने लगा और integrated circuit का जो अभिशकार है वो jack के लवाई ने किया था जब से integrated circuit यानि IC का development हुआ computer size में काफी छोटे हो गए अगर हम first और second generation से मुकाबला करें तो जो third generation के computer थे वो काफी छोटे थे और काफी छोटे होने की वज़े से कम electricity consume करते थे और air condition तो अभी भी required था लेकिन friends इन computer की एक खास बात थी वो यह थी कि ये computer high level language जैसे faultram, second से four तक, kobol, pascal, basic जैसी high level languages का यूज करते थे और friends ये जो computer थे काफी reliable थे और friends इसी generation से remote processing, time sharing, multi programming and operating system यूज होने लगे अगर friends 3rd generation के computer को 1st generation और 2nd generation से compare किया जाए तो ये fast और बहुती ज़्यादा कम electricity consume करने वाले computer थे लेकिन ये computer अभी भी costly थे तो friends इस generation के अंदर जो computer use होते थे देखिए उनके नाम है IBM 360 series, Honeywell 6000 series, PDP, IBM 370 and 168 ये सभी computer इस generation में use होते थे अब friends हम बात करते हैं 4th generation की, 4th generation 1971 से 1980 तक रही जैसे 4th generation आई तो friends computer के अंदर क्रांती आ गई अब computer के अंदर क्रांती क्यों आ गई? क्योंकि 4th generation से ही computer हर जगे use होने लगे जहाँ भी आज आप computer को देखते हो, 4th generation से ही वहाँ पर computer use होने लगे थे अब इस generation को इतना अच्छा किसने बनाया? इस generation को अच्छा बनाया VLSI ने VLSI एक circuit बनाया गया जिसका पूरा नाम है very large scale integrated और इसको IC की जगे पर use हुआ यानि computer में जो सबसे main device था वो VLSI ही था इस VLSI ने computer को काफी छोटा और fast कर दिया जब इस generation आई तो इस generation के अंदर सभी high level programming language का use होने लगा साथी इन computers के अंदर air condition की जुरुद भी नहीं थी साथी computer portable भी थे, इन computer को उठा कर कहीं भी shift किया जा सकता था यह computer काफी सस्ते थे जिसे आसानी से खरीदा जा सकता था यह computer reliable थे, friends 4th generation से ही internet का concept भी आया यानि internet introduced हुआ, तब से computer में और ज़्यादा क्रांती आ गई जब से internet introduced हुआ, यानि आप कह सकते कि computer 4th generation से ही easily available होना start हुए इस generations के कुछ computer के नाम है जो मैं आपको बता रहा हूँ deck 10, star 1000, pdp 11, carry 1, super computer तो friends यह थी हमारी 4th generation अब friends हम बात करते हैं 5th generation की, 5th generation 1980 से लेकर अभी तक चली आ रही है यानि आप जो भी computer यूज़ कर रहे हैं, वो सभी 5th generation के अंदर आते हैं 5th generation के computer के अंदर VLSI की जगह एक नई technology का यूज़ किया गया है और उसका नाम है ULSI, Ultra Large Scale Integration इस technology से मिलकर ही microprocessor बना है, यानि अभी जितने भी computer से उनके अंदर microprocessor आता है और microprocessor के use की वज़े से computer performance और speed में काफी अच्छे हो गये हैं इसलिए इन computer का use heavy work में किया जाता है जैसे कि robotics में, game playing के अंदर और software development के अंदर साती इन computer का use AI यानि artificial intelligence के अंदर किया जा रहा है तो friends ये जो 5th generation है, ये काफी popular generation है और अभी जितने भी computer हैं ये सभी 5th generation के अंदर ही आते हैं अब friends मैं आपको एक important बात बता देता हूँ कि computer की generation है वो केवल 50 ही है अब जो generations आती है वो processor की generation आती है यानि microprocessor की generation आती है जो scientist है वो processor की speed को बढ़ाने में और processor की size को छोटा करने में लगे हैं यानि अब जितनी भी generation आगे आने वाली है वो सभी generation processor की generation है ना कि computer की generation इस बात का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है जैसे मैं आपको एक बात बताता हूँ आपने सुना होगा core i3, first generation, second generation, third generation, 10 generation, अभी 11 generation भी आने वाली है तो friends ये क्या है microprocessor की generation ना कि computer की generation क्योंकि अब computer तो छोटा कर लिया गया है, काफी पाश्ट कर लिया गया है, अब तो cable processor की speed को बढ़ाने पर ध्यान दिया जा रहा है देखे friends ये जो diagram मैंने आपके सामने बना रखा है, ये है CPU का internal diagram मतलब कि CPU कैसे internal process करता है, उस चीज के लिए एक diagram है, लेकिन इससे पहले हम ये जानते हैं कि CPU क्या होता है, CPU computer का एक सबसे important part होता है, जिसका पूरा नाम है central processing unit इसे computer का mind भी कहा जाता है, लेकि CPU computer के अंदर microprocessor को ही कहा जाता है अब microprocessor computer के अंदर अलग-अलग capacity और performance के साब से आते हैं, जैसे core i3, core i5, core i7 और इनके अंदर भी generation और इनके काम करने की speed तो microprocessor के पर detail video में कभी अलग से बना दूँगा, तो अभी आप यह समझ लीजिए कि microprocessor को ही CPU कहते हैं और आज हम microprocessor के या CPU के internal process के बारे में ही जानने वाले कि कैसे CPU काम करता है यहाँ पर friends सबसे पहले हम input device के बारे में जानेंगे input device computer के वो device होते हैं जिनकी साहता से हम data को computer के अंदर CPU तक भेजते हैं यानि वह सबी device जो data को computer में भेजने का काम करते हैं simply अगर हम समझे तो वह सबी device input device के लाते हैं अब ऐसे device कोन-कोन से हैं वेसे तो ऐसे device बहुत सारे हैं बट अभी example के लिए आप समझ लिजी keyword और mouse keyword एक input device है mouse एक input device है क्यों है वो अभी मैं आपको समझाने वाला हूँ अब हम बात करते हैं output device की जैसा कि नाम सी पता लग रहा है जि इस डिवाइस जिन पर क्या आता हूँ result आता हो या output आता हूँ वो सबी device के लाते है output device जिस data पर control unit process करता है और process करने के बाद result जनरेट करता है तो control unit result को output device पर ही वेर्शता है तो ऐसे device जो data को result के रूप में show करते हैं वो सभी device output device के लाते हैं आपको ऐसे समझना है, तो कौन से ऐसे device है, जो output device के अंदर आते हैं, सबसे फिर आता है monitor, फिर आता है printer, speaker, floater, यह सभी क्या है output device है, तो monitor I think आप जानते होंगे, अभी मैं आपको और detail में समझाओंगा, तो input device और output device क्या होते हैं, आपको समझ में आ गया, अब हम बात करते है control unit की, यानि CU की, जैसा कि नाम से पता लग रहा है control करने वाली unit, इस unit का काम होता है, सबी device पर control रखता है, input से आने वाली data को process करना, output तक पहुचाना, arithmetic logic unit तक पहुचाना, तो यह unit क्या करती है, control करने का काम करती है, अब कैसे data output तक पहुचता है, उसे दे definition में समझाता कि ऐसे device जो कि data को computer में भेजने का काम करते हैं, यानि CPU तक पहुचाने का काम करते हैं, वो सभी device, input device के लाते हैं, तो यहाँ पर देखिए क्या आता है keyword, तो यहाँ पर देखिए question बनता है कि keyword को input device में क्यों रखा, अब जैसे माली जी आपने keyword से कुछ भी लि unit के पास जाएगा, यानि keyword input device में जुड़ा हुआ है, और input device indirectly CPU से जुड़ा हुआ है, और CPU यह जो हम पूरा structure समझे रहे हैं, CPU का ही internal structure है, यानि हम process को समझे रहे हैं, actual में process कैसे CPU काम करता है, तो keyword से हमने जैसे कोई भी character को प्रेस किया, तो जो data है वो कहां गया है, control unit के पा तो actual में यह तो पूरा ही CPU है, और CPU के अंदर भी किस पार्ट के पास गया है, control unit के पास गया है, इसलिए keyword को input device में रखा है, क्योंकि जब भी keyword से कोई हम key को प्रेस करते हैं, तो data कहां जाता है, अंदर, अब यहाँ पर मैं बार बार एक word का use कर रहा हूँ, वो है data, अब दे में raw material है, वो भी क्या है data है, जैसे MP3, videos, games, wallpaper, यह सबी क्या होता है, data ही होता है, तो जब data input device से control unit के पास जाता है, तो एसे सबी device input device में आते हैं, जो की data को control unit रख बेजने का काम करते हैं, तो उन में से एक हमने अभी समझा keyboard, और keyboard को मेरे केने से input device में नहीं रखा, क्योंक अपने keyboard से enter करा, वो कहा जाएगा, control unit के पास हो जाएगा, अब control unit क्या check करता है, कि जो data आया है, उस पर क्या कोई से process करना है, तो इसने क्या देखा, कि अभी आपने computer टाइप करा है, तो computer करेक्टर से मिलकर बना है, तो यह सीधे क्या करेगा, इसे यहाँ पर transfer कर देगा, क computer क्यों आ रहा है, क्योंकि इस पर क्या रहा है, result आ रहा है, देखिए, monitor से तो कुछ हम input नहीं कर रहे है, monitor पर क्या ले रहे है, हम output ले रहे है, इसलिए monitor किस में आता है, output device में आता है, keyboard input device में क्यों आया, क्योंकि हमने data कहा हम बेजा है, अंदर, and control unit ने check करा है, जो data है, व जो अब मालो आपने आपने अहाँ पर देखिए इंपुट में माउस भी आता है। माउस से आपने क्या करा एक क्ैल्कुलेटर आपने अपने क्ञाला तो क्ट्रोल Yonid को पथा different करें उच्ञाब ex- Pu मोनीटर पर आउटपुट दिख रहा है, कंट्रोल उनिट में क्यालकुलेटर वाले सॉप्टेर को अपन कर दिया, अब आपने इन्पुट डिवाइस यानि कीवोड से प्लस टू टाइप किया, तो ये टू प्लस टू कीवोड से यानि तार से होता हुआ, अंदर गया, कंट् अब ये अर्थमेटिक लोजिक यूनिट के पास, अब ये अर्थमेटिक लोजिक यूनिट का काम क्या होता है, जो भी कैल्कुलेशन वाला डेटा है उस पर काम करना, तो टू प्लस टू को फोर में कौन बदलेगा, टू प्लस टू को फोर में बदलेगा, अर्थमेटिक ल त्राइन इस वापस के बढ़र आए सब्सक्राइब ने कंट्रोर यूनित को दिया ओर इसे एस labels प्रूसेशन ऋपने के बाद से और उनीट ने लेकिन इसी अनौने के बदला उनीट को दिया और उनीट तो कुछ इस तरह से इंटरनल प्रोसेस होती है यानि calculation वाला सारा काम कौन समालता है arithmetic logic unit आपको यहाँ पर ध्यान रखना है job interview में या competitive exam के अंदर यह पूछा जाता है कि arithmetic logic unit का क्या काम होता है इसका काम होता है calculation करना ठीक है logical data पर काम करना जैसे logical data हो गया कि two greater than three कि क्या two three से greater देने तो नहीं है तो यह सब कौन चेक करेगा arithmetic logic unit यह सब काम होता है arithmetic logic unit का ठीक है तो इस तरह से input device में वह सभी device आएंगे जो data को input करने में help करेंगे control unit का काम हो गया data पर control करना output device का काम हो गया data को result के रूप में show करना arithmetic logic unit का काम हो गया calculation करना ठीक है नुमेरिक डेटा पर calculation करके output देना इसके बाद देखे एक यूनिट और है वह है memory unit और memory unit के अंदर हम दो memory को रखते हैं एक है primary memory एक है secondary memory और memory पर अलग से चेप्टर है जिसे में आगे आने वाली वीडियो में आपको detailed में समझाओंगा अब ही मैं स्रीप इतना बता रहता हूँ कि जो भी data या जो भी calculation हो रही है या जो भी computer में process चल रहा है वो process अगर एक software के format में काम कर रहा है तो सब कुछ memory के अंदर से ही हो रहा है memory का काम होता है data को load रखना अब यह depend करेगा कि data permanent save है तो secondary memory में होगा और अगर data temporary है तो primary memory में होगा इससे मैं आपको बिल्कुल detail में समझाओंगा इससे आगे आने वाले वीडियो के अंदर फिलाल इतना ही अब हम सभी input device को line by line समझते हैं फिर मैं आपको output device बताऊंगा detail में ओके तो चलिए अब input device को detail में जानते हैं कि कौन कौन से input device होते हैं तो देगे friends input device के अंदर सबसे पहले हम रखते हैं keyword को जिसे मैं आपको अल्रेडी समझा चुका हूँ फिर है mouse, joystick, light pen, trackball, scanner, graphics tablet, microphone, magnetic, ink character reader या recognizer इसके बाद आता है optical character reader, OCR, barcode reader, optical mark reader, OMR तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे keyword की, तो keyword देखी कुछ इस तरह का दिखाए देता है वैसे आप सभी ने देखा होगा, keyword के बारे में जारे detail में ना जाते हुए मैं आपको यह बताता हूँ कि keyword के अंदर जो ही सबसे उपर वाली keys होती है F1 से लेकर F12 तक इन्हें हम functions keys केते हैं, इसके बाद देखें यहाँ पर यह numeric key होती है, इसके बाद देखें यहाँ पर यह alphabet key है, ऐसे लेकर Z तक, इसके बाद देखें यहाँ पर कुछ toggle keys होती है, toggle का मतलब होता है जिनका भी double काम होता हो, ultra काम होता हो, जैसे caps lock, caps lock अगर own है, तो capital letter में type होगा, अगर off है, तो small letter में type होगा, ठीक है, और यहाँ पर अगर आपके पास एक standard keyboard है, तो side में आपको numeric pad दिखाई देगा, जिसमें अलग से calculation करने के लिए आपको बटन दिये होते हैं, जो यहाँ पर side में होता है, तो यह है हमारा keyboard, एक normal keyboard के अंदर 102 से लेकर 104 की तक होती है, वैसे मैं आपको keys पर जारा detail नहीं बताऊंगा, क्योंकि देखिए, आज कल keyboard कई तरह के आ रहे हैं, जिने हम multimedia keyboard केते हैं, multimedia keyboard में आपको काफी सारे extra button मिल जाएंगे, जिने मैं आपको count करके नहीं बता सकता, क्योंकि यह depend करता है कि आपने कौन सा multimedia keyboard लिया है, जितना आप पेसा keyboard पर ख दबाएंगे, तो automatic calculator open हो जाएगा, मालों आपको browser open करना है, तो एक button होगा, आप browser वाला button दबाएंगे, तो browser open हो जाएगा, आपको volume को increase, decrease करना है, तो वहाँ पर एक plus minus का button होगा, उसे क्या होगा, जो आपके computer की volume है, वो increase, decrease हो जाएगी, ऐसे काफी सारे आपको shortcut button मिल तो keys यहाँ पर कोई माइने ने रखती है कि keyboard में कितनी keys होती है, यह depend करता है कि आपने keyboard कौन सा लिया है, अब friends हम बात करते हैं, next input device की वो है हमारा mouse, mouse को एक pointing device भी कहते हैं, एक normal mouse में cable दो ही बटन हमें मिलेंगे, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, बीच में हमें scroll करने के लि इसे बटन यहाँ पर side में मिल जाएंगे, जिन से आप क्या कर सकते हैं, गेम को control कर सकते हैं, लेकिन एक normal mouse के अंदर आपको cable दो ही बटन दिखाई देंगे, एक left होगा, एक right होगा, और बीच में आपको scroll करने के लिए एक wheel दिखाई देगा, तो, friends, mouse भी दो तरे के आते है wired mouse और wireless mouse, ठीक है, आफ़ेंट, हम next input device की बात करते हैं, यह है हमारा joystick, joystick का use computer में game खेलने के लिए किया जाता है, और इसे input device में क्यों रखते हैं, क्योंकि जब आप computer पर game खेल रहे होते हैं, तो, यहाँ से आप जो भी बटन प्रेस करते हैं, आपका game उसी साब से control होता है, तो, जब आप बटन प्रेस करते हैं, तो, command, information, यानि कि signals कहां जाते हैं, computer में control unit के पास जाते हैं, यानि CPU में जाते हैं, तो, जो भी device, data को, signals को computer में भेजने का काम करते हैं, वो उन्हें किसमें रखते हैं, हम input device में रखते हैं, तो, joystick भी क्या कर रहा है, data और signals को कहां डारेक लिख सकते हैं, इसका use drawing करने के लिए किया जाता है, आपने काफी सारी competitive exam के तयारी करनाने वाले YouTube channel देखे होंगे, उनके पास एक digital board होता है, यानि उस board पर वो डारेक लिखते हैं, तो, जो भी लिखते हैं, वो छपता जाता है, तो, light pen भी कुछ इसी तरह से काम करत है, तो, यहाँ पर क्या होता है, देखे, आपको इसमें दिखाए ज़रा, इमेज में एक tablet है, इस tablet पर चाहे तो, direct drawing की जा सकती है, जो भी drawing करेंगे, वो direct छपती जाएगी, तो, एक pen होता है, जिसका use करते हो, लिखा जाता है, तो, इसे input device में क्यों रखते हैं, क्योंकि ज दिखाई देता है, बट इसके अंदर बीच में, scroll wheel की जगह, एक bowl लगी होती है, और ये bowl को, जब आप क्या करते हैं, उपर नीचे करते हैं, तो, ये आपको जो mouse का pointer, ये move करता है, और इसे एक pointing device भी कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है, trackball एक pointing device है, तो, यहाँ से भ इस फोटो को किसी भी document को computer में scan करके भेज सकते हैं, तो, यहाँ पर क्या करा जाता है, document को रख दिया जाता है, इसके बाद इसका जो घकका ने इसे लगा दिया जाता है, इसके बाद computer में software के तुरू जो भी photo है, वो scan होकर computer में आ जाता है, तो देखि, data भाहर से कहा गया ह computer के अंदर गया है देखि कोई photo आपने इसमें रखा तो photo क्या था hard copy के format में था और जैसी photo convert हुआ किसके अंदर गया computer के अंदर गया और एक soft file बन गई तो data बहार से अंदर गया इसलिए इसे input device में रखा गया है क्योंकि ये भी तो वही कर रहा है data को का है भज़ रहा है computer में भेज रहा है इसलिए scanner एक input device है और इसका काम क्या है photo या किसी भी document को scan करना इसके बाद देखिए next input device है हमारा graphics tablet अब graphics tablet का का काम क्या होता है graphics tablet का काम होता है कि यहाँ पर देखिए आपको tablet दिखाए दे रहा है इस tablet के साथ एक pen आता है तो जो भी किसी को लिख कर explain करना होता है तो भी इस tablet पर लिखता है और computer में वो चीज़ छपती जाती है जैसा कि मैं भी आपको शुरुवात में वो जो diagram समझा रहा था यानि CPU का internal process समझा रहा था तो मेरे पास जो कि computer से connect होती है और जो भी हम इस पर लिखते हैं वो कहां जाता है सीधे computer के अंदर जाता है और जिस software में हम लिख रहे होते हैं उस software में छपता जाता है यानि type होता जाता है तो यह होता है हमारा graphics tablet इसे education में ज़्यादा यूज किया जाता है तो मेरे पास भी graphics tablet है जिसकी help से मैं आपको कोई भी चीज लिख कर explain कर पाता हूँ input device में क्यों रखते हैं क्यों क्यों रखते हैं क्योंकि जब हम इस पर लिखते हैं तो data कहां जाता है computer के अंदर जाता है अब friends हम next input device की बात करते हैं वो है हमारा microphone यानी mic mic को input device में इसलिए रखा जाता है क्योंकि जब हम mic में बोलते हैं तो जो voice है वो as a information बहार से कहां गई है computer के अंदर गई है और computer में अंदर जाके store हो गई है तो mic क्या कर रहा है data को information के रूप में अंदर भेज रहा है ना इसलिए mic को input device में रखा गया है इसके बाद देखिए next आता है friends वो है magnetic ink character reader या recognizer या NICR तो MICR की full form क्या है कई बाहर आपसे किसी भी competitive exam के अंदर जिसमें भी computer related question आते हैं जो वे interview के अंदर MICR के बारे में पूछा जा सकता है या इसकी full form पूछी जा सकती है तो full form देखिए यहाँ पर लिखी हुई है और होता क्या MICR? MICR एक input device होता है सबसे पहले तो image इसलिए available नहीं है friends क्योंकि मुझे google पर इसकी कोई free image नहीं मिली है जिसे मैं वीडियो में use कर सकूँ तो आपको क्या करना अगर MICR देखना हो तो आप google पर just search कर लेना MICR आपको क काफी सारी image दिख जाएगी बट वो फिरी नहीं थी इसलिए मैं अपने वीडियो में use नहीं करी है तो MICR का काम क्या होता है यह आपको bank में देखने के लिए मिलेगा इसका काम होता है check को recognize करना तो यह क्या करता है check को check करने के लिए use में लाए जाता है कि क्या check authenticate है या नह जाएगा और इसका काम होता है check को verify करना और check को verification करने के लिए क्या करता है computer के साथ connect होता है और computer के साथ connect होने के बाद check की information को काम भेसता है computer में भेसता है computer में मिला कर check क्या जाता है तो check verify हो जाता है तो data बहार से computer के अंदर गया है इसलिए MICR को input device के अंदर रखते हैं इस डेब लेवल नहीं थी जो कि फ्री हो और जिसे मैं अपने इस वीडियो में यूज कर सकूँ अगर आपको OCR देखना हो तो आप Google पर सर्च कर लेना आपको काफी सारी इमेज मिल जाएगी यह आप Amazon पर भी सर्च कर सकते हैं OCR वहाँ पर भी आपको OCR की इमेज मिल जाएगी अब देखें मैं आपको बताता हूँ कि OCR दो तरह के होते हैं एक होता है छोटा पेन जैसा जैसा पेन होता है हमारा यह मारकर होता है इस तरह का होता है और एक OCR होता है प्रिंटर के जैसा अब काम क्या होता है OCR का देखिए प्रिंटर वाला अगर OCR है मतलब प्रिंटर किया जा सकता है मतलब जो भी बुक में लिखा हुआ है बिल्कुल as it is computer में चला जाएगा और किस format में जाएगा टेक्स के format में जिसे आप edit कर सकते हैं तो कई बार क्या होता है पुरानी बुक से जिने लिखा गया है उन्हें अगर टेक्स में convert करना हो तो OCR की जुरूज पड़ती है काफी सारे government department में letter को बापस से text में बदलने के लिए OCR का use किया जाता है फ्रेंट्स देखे एक टाइप का OCR और हाता है जो की pen जैसा या marker जैसा दिखाई देता है यह OCR अगर आप use कर रहे है तो आपको क्या करना पड़ेगा अगर बुक के अंदर एक एक लाइन के उपर OCR को फेरना पड़ेगा तो एक एक लाइन कंप्यूटर के अंदर जाके टाइप होती जाएगी किसी software के अंदर तो आपको पिचर फॉर्मेट में सेव करता है कि इसको फोटो को या बुक में जो भी आपने लिखा हुआ है उसको फोटो फॉर्मेट में सेव करेगा और उसको एडिट नहीं किया जा सकता लेकिन OCR क्या करेगा उसे टेक्स फॉर्मेट में सेव करेगा तो जो भी बुक में लिखा माली जी कोई competitive exam में आने वाली बुक है जिसके अदर काफी सारे objective question है अप उन objective question में क्या करना editing करनी है अगर आपने scanner से scan किया तो वह photocopy बन जाएगी यानि उसको edit नहीं किया जा सकता लेकिन अगर आपने उसको OCR से scan किया तो उसके अंदर जो भी objective question है उन्हें edit किया जा सकता scan करने के बाद किस से अगर आपने OCR से उन्हें read कराए तो आपको समझ में क्या OCR का काम क्या है आप एक बार Google पर इसकी image देखेंगे तो आपको समझ में जाएगा चाहें तो आप Amazon पे भी देख सकते हैं आप फ्रेंट जैकिन next input device है हमारा वह है बार्पोड reader ये वाला input device आ अब एक बार्पोड लिखा होता वस्व बार्पोड के अंदर उस प्रोडेक्ट की प्राइस छूपी होती है तो इस machine से क्या करते हैं it करते हैं और उस को पर जो भी warto को एड् GSA होती जाती है फाइनल जब लास्ट में सभी प्रोडेक्ट के बार्पोड को scan कर लिया जाता है तो हमारे सामने bill generate होकर आ जाता है इस तरह से barcode reading का time को बचाता है तो friends barcode reader का use करके billing वगेरा का का काम किया जाता है अब देखिः friends next device है हमारा optical mark reader अब optical mark reader के अंदर एक machine आती जिसका नाम है OMR machine OMR machine का काम होता है OMR sheet को check करना अब OMR sheet क्या होती है अगर आपने competitive exam दिया हुआ है तो आपको मालूम होगा competitive exam के अंदर आपको sheet मिलती है जिसे OMR sheet बोलते है और sheet के अंदर आपको नीचे जो आपको four circle दिये गए है और जो भी सही अंसर है उसको आपको black pen से fill करना होता है अब ये OMR sheet OMR machine से check करी जाती है अब OMR machine काम कैसे करती है कैसे वो sheet को check करती है कि जो भी सही questions है जितने भी questions उस exam में पूछे गए उनका जो भी solution है उन्हें पहले ही किसी software में solve करके रखा जाता है और उस software से OMR machine को connect कर दिया जाता है तो जब sheet को OMR machine पर रखा जाता है तो एक laser light निकलती है और वो जिस भी black करे हुए circle से टकराती है तो computer में जो software है और उसमें जो भी सही answer है वो आपकी sheets से match होते है तो जहाँ जहाँ पर laser light टकराती है वहाँ पर check कर लिया जाता है कि कौन सा question सही है और अगर वो match कर जाता है computer में जो भी सही solution है तो question का marks जूर जाता है otherwise minus marking में चला जाता है यह सब काम किसमें क्या गया है computer software के अंदर है जैसे की jerox machine काम करती है अगर आपने jerox machine से jerox करीए तो आपने देखा होगा जहाँ भी लिखा होता है वहाँ पर laser light टकराती है एक laser light निकलती है आपने jerox machine में देखा होगा तो जहाँ भी लिखा हूँ आए ना वहाँ laser light टकराती है और वो ही चीज नए वाले paper पर print हो जाती है जिस पर आपने gyrox निकाली है तो gyrox machine जिस pattern पर काम करती है ना उसी pattern पर optical mark reader वाली machine भी काम करती है तभी तो black pen से fill करने के लिए बोला जाता है तो जो वाइट वाला एरिया है ना वहाँ से तो लेजर लाइट आरपा निकल जाती है और जो ब्लेक कलर से फिल किया गया है वहाँ पटक राती है और कंप्यूटर के साथ मेच करके देखा जाता है तो इस तरह से OMR मशीन काम करती है और फ्रेंड्स ही जो अप्टिकल मार्क रीडर वाला कंसेप्ट है उसे और कहीं भी यूज़ किया जाता है जैसे ATM कार्ड पर ATM कार्ड पर आपने देखा होगा एक ब्लेक कलर की पट्टी होती है उस पट्टी के अंदर आपके ATM कार्ड का कोड छुपा होता है और जब इस ATM कार्ड को आप स्वेप मशीन पर स्वेप करवाते हैं तो जो आपका कार्ड है उसका जो नंबर है उसे स्वेप कर लिया जाता है तो उप्टिकल मार्क रीडर वाला कंसेप्ट महाभी काम करता है अब यहाँ पर एक सबसे important बात कि OMR मशीन को input device में क्यों रखा तेकि OMR मशीन का काम क्या है OMR sheet को check करना और sheet check होने के लिए यानि sheet का data check होने के लिए कहां जाता है तो उप्टिकल मार्क रीडर भी तो data को कहां सेंड कर रहा है कम्प्यूटर में इसलिए इसे input device में रखा तो फ्रेंट्स ये सब हमारे थें input device अब हम बात करेंगे output device की तो देखे output device के अंदर सबसे पहले हम रखते है monitor को अब फ्रेंट्स हम बात करते है monitor की monitoring का output device है और monitor पर data का क्या आता result आता data result के रूप में प्राप्त होता है monitor journaling यहाँ पर चार प्रकार के होते हैं सबसे पहले टाइप के पुराने टाइप के monitor है वो है हमारे cathode ray tube यानि CRT monitor CRT के full form भी कही बार पुछी जाती है तो यहाँ पर मैंने आपके लिए लिख दी है cathode ray tube यह वाले जो monitor थे जो TV के जैसे दिखाई देते थे इन्हें CRT monitor कहा जाता था इसके बाद देखी friends next type के monitor आए जिसका नाम है TFT यानि thin film transistor तो यह वाले monitor बिल्कुल flat होते थे electricity कम consume करते थे इसके बाद एक ओर technology आई monitor में जो की दिखने में तो ऐसी लगेगी TFT जैसी बट उसका नाम है LCD liquid crystal display यह भी कम electricity consume करते थे और यहाँ पर जो picture की quality थी वो काफी improve हो गई इसके बाद देखी अभी present time में monitor के अंदर एक latest technology चल रही जिसका नाम है LED light ambienting diode light ambienting diode वाले जो monitor है electricity बहुत ही जादा कम consume करते हैं और यहाँ पर picture की collective काफी improve कर दी गई है high resolution में आपको यहाँ पर picture दिखाई देती है कोई भी image दिखाई देती है और यहाँ पर pixel की जो quality है वो काफी बढ़ा दी गई है तो अभी present time की technology है LED okay तो यह 4 तरे के monitor होते है और monitor को output device में रखा जाता है आपको यह सब याद रखना है अब friends हम next बात करते है printer की printer एक output device है अब printer एक output device क्यों है इस चीज को समझते है मालो अपने input device से यानि mouse से एक file को open किया control unit ने monitor की screen पर उस file को open करा हुआ दिखा दिया अब आप क्या करें file menu में गए और आपने print command दिया तो control unit को पदा चला कि user क्या चाता है print निकालना चाता है तो उसने अब क्या करेगा अब उसने printer को activate करा तो printer एक output device है जिसका काम है print निकालना जो भी soft copy data computer में उसे hard copy data के रूप में paper पर print कर देना तो printer एक output device है क्योंकि जो भी result आ रहा इस बार अगर उस result को paper पर print करना है तो monitor नहीं करेगा इस काम को printer करेगा इसलिए printer एक output device है तो printer प्रिंट करने के लिए यूज में लाए जाता है अब printer भी अपने आप में एक chapter ही जिसे मैं आपको आगे चलके किसी वीडियो में detail में बताऊंगा क्योंकि printer के भी काफी सारे types होते है जिसे मैं आपको आगे आने वाली वीडियो में जरूर बताऊंगा अफ्रेंट्स next output device है हमारा वह है plotter अब plotter का काम होता तो printer जैसा ही printer करना बत ये क्या करता है बड़े चित्र को print करता है printer तो छोटे चित्र को print कर सकता है ये बड़े चित्र को print करने के लिए use मैं ला जाता है तो कोई भी images, wallpaper अगर आपको print करने जैसे आपने देखेंगे hoardings print होते है flags, banner वगेरा प्रिंट होते हैं या poster प्रिंट होते हैं तो वो printer सो तो हो नहीं सकते हैं तो उन्हें print करने कली plotter का use किया जाता है तो जो printing machine होती है वो plotter ही होती है ये आप समझ सकते हैं कि एक तरह का printer है बड़े size में काफी बड़ा होता है और ये output device क्यों है क्योंकि ये भी तो क्या कर रहा है जो भी computer में print है उसे ऐसे output के रूप में एक बड़े paper पर print कर रहा है next output device है हमारा speaker और headphone speaker output device क्यों है क्योंकि देखे computer में मालो आपने कोई song को play करा तो उसकी information उसकी आवाज कहा आ रही है बहार आ रही है यानि data computer से कहा रहा है बहार की ओर आ रहा है और ऐसे device यो data को result के रूप में show करते हैं यानि data कहा आता है result के रूप में बहार आता है तो जो information जिसे आप अभी इस वीडियो के अंदर आवाज को सुन पारे हो यानि information सुन पारे हो अब नेक्स temperature की help से तो speaker क्या है? Output device है headphone भी क्या है? Output device है में रखा जाता है उनमेंसे सबसे पहलाता है modem modem आपने किसी cyber cafe में या आपके पास हो सकता है आपके घर पर आपके पास modem हो तो देखिए modem काप क्या होता है internet को आपके computer तक पहुचाना तो जब इंटरेंट को आपके computer पे पहुचा रहा है तो क्या कर रहा है, input कर रहा है और जब आप अपने computer से कुछ send कर रहें किसी दूसरे को तो यही modem से होता हूँ आपका data दूसरे के पाथ जाएगा तो यह क्या करेगा, output भी करता है इसलिए इसे input और output दोनों device में रखा जाता है तो USB वाला छोटा वाला modem भी आता है, जिसे dongle कहा जाता है इसके बाद देखी जो next device है जिसे input और output दोनों में रखा जाता है वो है touch screen अब touch screen माला अगर आपके पास एक laptop है तो उसमें क्या होगा, आपके monitor पर laptop का जो screen है उस पर आप touch कर सकते हो तो जब आप touch करोगे तो input हो रहा है जब भी किस पर आता है, उसी screen पर आता है इसलिए touch screen को input और output दोनों में रखा जाता है ओके फ्रेंड तो ये थे हमारे input device, output device और ये जो आज हमने diagram समझाए ये CPU के internal process का diagram है तो फ्रेंड देखी computer memory के बारे में जानने से पहले यानि आप क्या याद रखने के लिए उसे हमें समझना है तो यदि हम computer memory की बात करें तो computer के अंदर वह electronic area जहाँ पर data को store करके रखा जाता है चाहे वो working के लिए हो, चाहे future use के लिए हो तो computer के अंदर वह electronic area जहाँ पर data को store करके रखा जाता है क्या खेलाता है तो कंप्यूटर मेमोरी को हम यहां पर दो पाट में बाटते हैं एक होती है हमारी प्राइमरी मेमोरी और एक होती हमारी सेकंडरी मेमोरी ओके फ्रेंड्स तो हम memory को कितने parts में बाटते हैं दो parts में बाटते हैं पहला है primary memory और दूसरा है secondary memory अब primary memory को computer की main memory भी कहा जाता है और इसके अंदर हम दो memory को रखते हैं एक है हमारी RAM और एक है हमारी ROM तो ये दोनों memory क्या है? primary memory है और अगर हम secondary memory की बात करें तो secondary memory में देखें क्या क्या आता है HDD यानि hard disk drive उसके बाद आता है हमारा CD, DVD और देख लिजिए SSD, solid state drive और आता है हमारा USB memory stick तो यह सब क्या है हमारी secondary memories है सबसे पहले हम बात करेंगे primary memory की अब primary memory जैसा कि मैंने आपको बताया है computer की main memory होती है और इसके अंदर हम RAM और ROM को रखते हैं अब RAM का देखें पूरा नाम है Random Access Memory और ROM का जो पूरा नाम है वो है Read Only Memory अब इन दोनों में मैं आपको compare भी करके बताऊँगा कि इन दोनों में क्या difference है और दोनों का काम क्या है यह तो मैं पता लग जा कि RAM और ROM क्या एक primary memory है अब अगर हम काम की बात करें कि दोनों memory का काम क्या है तो उसे हम difference भाहिस समझते है अब अगर हम RAM की बात करें तो RAM का काम क्या होता है कि जो भी computer में आप software चला रहे हो computer में जो भी running process चल रही है वो सब कहां से चल रही है RAM से चल रही है यानि अगर मैं अभी video record कर रहा हूं तो video भी recording चल रही है मेरे laptop पर तो वो कहां से चल रही है भी RAM से चल रही है तो सबसे पहला होता क्या है वो चीज़ समझे जब computer पूरी तरह से start हो जाता है और आपके computer में जो भी operating system जो भी windows टोल्ड है वो windows जाकर load हो जाती है कहां पर RAM पर यानि आपका operating system load हो गया तो आप जो भी software computer में चला हो गया वो सभी कहां से चल रहे होंगे आपकी RAM memory से चल रहे होंगे अमाली जी क्या आपने कहां करा अपना computer start होने के बाद एक MP3 song को play करा तो वो MP3 song जिस भी player में चल रहा होगा वो player कहां लोड होगा RAM के अंदर तो वो player कहां लोड है RAM में MP3 song कहां चल रहा है उस player के अंदर और अचानक क्या हुआ कि light चली रही और आप desktop पर MP3 song को सुन रहे थे और वो desktop किसी भी UPS किसी भी battery से connect नहीं था यानि पूरी तरह से आपका computer बंद हो चुका है मैं यहाँ पर laptop की बात नहीं कर रहा लैप्टॉप में batteries होती है तो light जाने के बाद automatic laptop battery पर आता है और माली जीए battery भी dead है और अगर आप charger से डारेट अपने laptop को चला रहे तो light जाने की condition में यानि power cut होने की condition में आपका laptop या desktop automatic बंद हो जाएगा तो होगा यह कि जो player में आपका song चल रहा था ना वो player भी रुख जाएगा आप थोड़ी दर बाद जब light बापस आएगी तो उस condition में आप क्या करोगे अपने laptop को या desktop को दुबारा से start करते हो तो होगा यह कि आपको song दुबारा से play करना पड़ेगा आपने जहां तक उसको सुन लिया दाना वो वहां से start नहीं होगा अब ऐसा क्यों होता है not only song की अगर मैं बात कुरूँ अगर आप कोई game play कर रहे है तो अगर अचानक power cut हो जाता है मैं आपर laptop की बात नहीं करूँगा ठीक है क्योंकि उसमें battery होती है और अगर battery नहीं है तो देखिए condition same desktop बाली बन जाती है अगर desktop को आपने किसी UPS battery से connect नहीं कर रहा है तो अगर आप game play कर रहे है और अचानक power cut हो गया ना तो आपको game दुबारा से start करना पड़ेगा game आपने जहां तक छोड़ा था आपको वहां से नहीं मिलेगा ठीक है तो आपको यह gameplay दुबारा क्यों करना पड़ता है तो यही example हमें समझ जाए यह काम इसलिए हो रहा है क्योंकि जो भी आप software चला रहे है जो भी game चला रहे है वो सब कहां से चल रहा है रैम से चल रहा है मैंने आपको शुरुबात में बोला कि computer के अंदर रैम का काम क्या है कि जैसे आप software को start करते है या आपका जो operating system में वो सबसे पहले जाकर load हो जाता है रैम के अंदर उसके बाद आप जो भी software चलाते है वो सब कहां से चल रहा है रैम से अब game अगर आप खेल रहे हैं तो भी कहां पर load है रैम में load है अगर आप typing कर रहे हैं तो भी RAM में load है आप MP3 song सुन रहे हैं या आप कोई movie देख रहे हैं वीडियो देख रहे हैं अचानक power cut होता है तो रैम अपना काम करना बंद कर देती है और रैम अपना काम करना बंद करती है तो जो भी data उसके अंदर है वो delete हो जाता है automatic erase हो जाता है इस वज़े से RAM एक temporary memory है आपको इस बात को यहाँ पर note करना है कि रैम एक temporary memory है और रैम temporary memory क्यों है मैंने आपको समझा दिया क्योंकि इसमें data तब तक ही store रहता है जब तक इसे continuously electricity मिल रही है जैसे electricity मिलना बंद होती है यह रैम भी काम करना बंद कर देती है और जो भी इसके अंदर load है वो सब erase हो जाता है इसलिए रैम के ऐसी memory है रैम temporary memory है अब यहाँ पर रैम के लिए गवाड और यूज होता है रैम एक volatile memory है volatile memory भी इसलिए है क्योंकि यह data को permanent store करके नहीं रख सकती जब तक इसके अंदर electricity है तब तक रैम के अंदर data available रहेगा जैसे electricity कट हो जाएगी रैम भी अपना काम करना बंद कर देगी इसलिए रैम को volatile memory भी कहा जाता है तो कई बार आपसे exams में, interview में पूछा जाता है कि रैम कैसी memory है और options में आपको देदिया जाएगा volatile, non-volatile या कोई other options भी तो आपको याद रखना है कि रैम एक volatile memory है और इसे temporary memory भी कहते हैं क्यों कहते हैं वो मैं आपको अल्रेड़ी समझा दिया temporary क्यों है वो भी आप समझ चुके अगर रैम और रोम में डिफरेंस देखें तो रोम क्या एक permanent memory है अब ये रोम permanent memory क्यों है उससे पहले हमें रोम का काम समझना पड़ेगा रैम का काम तो हमें समझ में आगया है कि जो भी हम computer में चलाते हैं वो रैम में जाके load हो जाता है वो भी कब तक computer चालू है computer working mode में तब तक रैम काम कर रही है जैसे computer को switch up करते है रैम भी अपना काम करना बंद कर देती है पर रोम का काम क्या होता है रोम एक permanent memory है रोम का काम है जैसे आप computer को start करते हैं तो एक booting की process चलती है आपने देखे होगी थोड़ी देर अपका computer start होने में लेता है भली आपने SSD लगा रही कि आपका computer बहुत वास चलती हो जाता है लेकिन कुछ जो seconds आपका computer start होने में लेता है उस दोरान एक process होती इस process का नाम है booting की process booting process यानि computer boot होता है तो computer boot होता है वो क्यों होता है क्योंकि रोम के अंदर एक program होता है जिसे motherboard manufacture के समय रोम के अंदर installed कर दिया गया है और इस program का काम क्या होता है computer को start करना तो आप notice करना कि क्या आपको इस program को रोज रोम में store करना पड़ता है खुद को आपको तो नहीं करना पड़ता है आप तो सिर्फ computer को start करते है और computer अपने आप start हो जाता है तो रोम के अंदर क्या हुआ है एक program पहले से install कर दिया गया है तो रोम के सी memory हुई permanent memory हुई ना क्योंकि हमें रोज computer चालू करने के लिए रोम के अंदर पहले program नहीं डालना पड़ता वो पहले से feed है जब आपने computer खरीदा है तो जो manufacturer है जिसने computer को बनाया है जिस भी company का computer है उसने क्या खराए रोम के अंदर पहले एक program install कर दिया है उसने बता दिया है कि computer को कैसे start करना है रोम को computer start होने के बाद जो भी operating system जो भी windows आपने डाली हुई है computer के अंदर वो RAM पर जाके shift हो जाएगी तो सबसे पहले ROM काम करती है फिर RAM काम करती है RAM सुर्वात में काम नहीं करती है फिर उसके बाद computer boot हो जाता है तो सब कुछ RAM पर जाके shift हो जाता है ऐसे आपको याद रखना है तो ROM एक permanent memory है क्यों क्योंकि इसके अंदर एक पहले से program store है जिसे हमें बदलना नहीं पड़ता है और ये सब permanently है इसलिए ROM एक permanent memory जबकि RAM एक temporary memory है आपको याद रखना है अब ROM को हम non-volatile memory भी कहते है non-volatile का मतलब जिसे बदला नहीं जा सकता है जिसके अंदर changes possible नहीं है इसलिए ROM के आए एक non-volatile memory है अब अगर हम दूसरे difference की बात करें RAM और ROM में तो RAM के अंदर आप read and write दोनों तरह काम कर सकते हैं मतलब आप क्या कर सकते हैं read भी कर सकते हैं और write भी कर सकते हैं के अंदर बात कर रहा हूं मैं RAM के अंदर बात कर रहा हूं read and write दोनों तरह काम हो सकता है तो friends मैं थोड़ा कम लिखूंगा और आपको समझाऊंगा ज्यादा था कि आपको अच्छे से समझ में आ सके आप सुनने के बाद अपने notes बनाना जो अगर आप खुद से अपने notes बनाएंगे तो काफी अच्छे से आपको याद हो जाएगा इसलिए आप बहुत ध्यान से earphone लगा के सुनना आपको अच्छे से समझ में आएगा कि मैं क्या बोल रहा हूं क्योंकि मैं लिखूंगा थोड़ा कम तो RAM के अंदर मैं आपको बता रहा था कि RAM के अंदर आप read and write दोनों तरीका काम कर सकते हैं जबकि ROM में cable क्या कर सकते हैं read कर सकते हैं इस बात को देखी समझाता हूं मैं आपको मेरे कहने से नहीं होता यह क्योंकि ये पहले सित्ता ही किया गया है जो मैं आपको बोल रहा हूं अब मैंने आपको क्या बोला RAM के अंदर read and write दोनों तरीका काम क्या जा सकते हैं अब क्यों क्या जा सकता read and write क्यों ये read and write type की memory है तो कि देखिए अभी आप जो screen पर देख पा रहे हैं इसे जब मैंने computer पर record करा होगा तो उस समय में इसे देख भी पा रहा हूंगा और ये सब देखिए अभी मैं लिखा रहा हूं जैसे मैंने याँ पर कुछ लिखा तो ये मैं क्यों लिख पा रहा हूं तो कि ये सब कुछ कहा से चल रहा है RAM से चल रहा है RAM कैसी memory है RAM है कैसी memory जिसमें हम read and write यानि आप जो भी software में काम कर रहे हैं वो RAM में ही लोड है और अगर वो RAM में लोड है तो RAM के ऐसी मेमोरी है जिसमें आप read and write जोनों तरीका काम कर सकते हैं ठीक है तो अब अगर इसका difference हम ROM के साथ देखे हैं तो ROM केबल read only memory जेकि नाम से बता लग रहा है read only memory यानि आप केबल प बढ़ सकते हैं आपके motherboard के interactions लिखे आते हैं side में कि F1 दबाने से क्या होगा delete button दबाने से क्या होगा F12 दबाने से क्या होगा मतलब boot menu का ऐसे खुलेगा यह सब लिखा आता है ठीक है थोड़ी सी welcome screen आती है अगर Windows operating system में installed है तो उसकी welcome screen आती है तो उस दोरान के क्या आप कु सकते हैं और read क्यों कर सकते हैं क्योंकि वो process कहां से हो रहा है ROM की वज़े से हो रहा है इसलिए ROM कैसी memory है read only memory यानि उसमें जो पहले से installed program है वो अपना काम कर रहा है और उस दोरान आपको केबल बेट कर वैट करना है कि जब तक computer start नहीं होगा तब तक आप काम नहीं करेंगे क्योंकि अभी ROM काम कर रही है और ROM के अंदर केबल read किया जा सकता है write नहीं किया जा सकता है तो यहीं difference है second difference हमने आप है discuss करा read and write work RAM नहीं किया जा सकता है और इसमें केबल read किया जा सकता है friends मैं आपको RAM से related एक बात और बता देता हूँ कि आपके computer में जितनी अच्छी capacity की RAM लगी होगी आपका computer उतना अच्छा काम करेगा क्योंकि software जितने ज़्यादा बड़े software या आप gameplay वगेरा करते हो वो अगर आप अपने computer पर कर रहे हो तो उसके लिए आपको RAM की requirement होगी या सिर्व आपको वह ही बताऊंगा जो बहुत ज़्यादा important है अब देखें फ्रेंड्स यह जो RAM है यह भी दो तरीकी होती है एक उती S RAM एक उती DRAM एक DRAM है वैसे तो फ्रेंड्स यह देखें S RAM, DRAM के बारे में अगर आप detail में जाना चाहते हैं तो यह computer hardware course का part है लेकिन हम जो स use cash memory के रूप में किया जाता है यह costly memory होती है ठीक है और इससे upgrade नहीं कर सकते हैं लेकिन dynamic RAM जो होती है यह SRAM के मुकाबले सस्ती memory होती है कि इसको हम upgrade कर सकते हैं और इसका use हम computer के अंदर जो RAM होती ना normal RAM उसके रूप में करते हैं अभी मैं आके चल के आपको cash memory के बारे में बत बात करें तो ROM के भी कुछ टाइप होते हैं पी रोम ईपी रोम और एई पी रोम तो यह क्या है रोम के टाइप अब देखिए फ्रेंड मैं आपको एक बात बताता हूं कि रोम का use cable computer में नहीं बहुत सारे electronic device में किया जाता है क्योंकि एक तरीकी chip होती है और इसके अंदर programming क जा सकती है और किसी भी डिवाइस से काम करवाया जा सकता है जैसा कि देखी वाशिंग मसीन में जो A है JS Bitcoin को शचित करें और ISP कि देखिये माइक्जुग बट कर देना है यह सब काम के लिए हम रोम का यूज करतें यहां पर रोम को अलग अलग जो रोफ के साब से अलग डिवाईस के साब से यूज किया जाता है थीख है तो इनके बारे में अगर जानना है आपको तो computer hardware का वेसे तो यह पार्ट है और इसके बारे में आपको deeply computer hardware के अंदर जानने के लिए मिलेगा और हम पढ़ रहे हैं computer fundamentals अब देखें फेंट्स हमारे पास memory के अंदर जो second type की memory है वो है secondary memory और secondary memory का use data को permanent store करने के लिए किया जाता है देखें यहाँ पर primary memory में data permanent store नहीं हो रहा मतलब आप बेकप परपस है या extra data को आप खुछ से store नहीं कर सकते ROM permanent memory जरूर है बट आप तो store नहीं कर सकते न रोम के अंदर interactions रोग चैंस तो नहीं कर सकते न और ऐसे RAM के अंदर हम कुछ अपनी इच्छा से store करके permanent नहीं रख सकते तो यह तो है primary अब लेकिन secondary memory के बिना आप computer में कोई भी data को permanent store करके नहीं रख सकते तो secondary memory का use क्या हो गया कि इस memory का use करते हुए आप अपने computer में data को पर्मानेटली store करके रख सकते हैं उन में से सबसे popular सबसे पहले हम बात करेंगे SDD hardix drive यानि computer में जो आपके hardix drive लगी होती वो क्या होती secondary memory होती है अगर आपके पास एक computer है और आप नहीं जानते hardix कैसी होती है तो देखिए मैं आपको image में भी बताते जा रहा हूँ किस तरीके hardix दिखाई देती है इस hardix के अंदर एक platter होता है और एक head होता है read and write head होता है जिसकी help से hardix के अंदर data को read and write किया जाता है डिटेल जानकर एक लिए आपको computer hardware का course करना पड़ता है अभी मैं आपको कैबल इतना बता देता हूँ कि hardix secondary memory क्यों है क्योंकि इसके अंदर आप क्या कर सकते है data को पर्मानिट इस्टोर करके रख सकते है मलाब आप movies रखिए picture store करके रखिए अब देखे friends मैं आपको एक example देता हूँ कि अगर मैं भी video को record कर रहा हूँ जिस समय और अचानक light चली जाती है यानि power cut हो जाता है तो जिस भी software से मैं recording कर रहा हूँ वो software भी कहां पर लोड है RAM में लोड है और अचानक power cut हो जाता है तो मुझे दुबारा से recording करनी पड़ेगी क्योंकि software काम करना बंद कर देगा क्योंकि RAM ने काम करना बंद कर दिया है light दुबारा से आने पर मैं computer को start करूंगा फिर से मुझे recording करनी पड़ेगी लेकिन recording complete होने के बाद तुरंत मैंने क्या कर रहा हूँ उस recording को save कर दिया तो जैसे रिकोडिंग कहां चली गए हमारी हार्डिक्स में जैसी मैंने फाइल को save कर दिया recording की अब हार्डिक्स में जाने के बाद हार्डिक्स के इसी memory है secondary memory है और data permanent store हो जाएगा यानि recording permanent store हो जाएगी अब भले ही power cut हो जाए जैसी power दुबारा आता है तो मैं फाइल को कहां से access कर ल हुआ तो हार्डिक्स secondary memory क्यों है आपको समझ में आ गया ऐसे देखें other secondary memory है जिनके अंदर data permanent store हो रहता है जैसे cd के अंदर dvd के अंदर इनके अंदर क्या होता data permanent store हो रहता है जब हमें जुरूत होती हम cd लगा कर play कर लेते हैं ठीक है ऐसे हम dvd लगा कर भी data copy कर लेते हैं dvd में अगर हमने data copy करके रख रखा है तो वो हम dvd से copy वापस कर सकते हैं computer में data permanent store है ऐसे हार्डिक्स और आती है लेकिन ह हार्डिक्स का एक टाइप है solid state drive hdd यानि हार्डिक्स drive के अंदर देखी प्लेटर होता है एक read and write head होता है और इस हार्डिक्स के गिरने पर data crash जल्दी हो जाता है hdd से fast होती है ssd अगर computer में ssd लगी हुई है तो computer बहुत ही ज़्यादा fast start हो जाता है बट यहाँ पर एक सबसे main बात है है कि ssd hdd से महेंगी होती है इसलिए इसे तभी यूज करा जाता जब हमें computer को थोड़ा fast बनाना और किसी special purpose से हम computer को ले रहे है तो हम hdd की जगे ssd का use करते है तो कि यह costly होती है अब costly तो है और facility क्या देती है computer में जो भी आप software लोड करेंगे तो वह तुरंत hardix से निकल क RAM में आ जाएगा यानि अगर hdd की जगे ssd है तो फटा फट से start होगा और RAM में लोड हो जाएगा जबकि sdd में time लगता है तो अगर आप को gameplay वगेरा करते हैं याप को heavy software में काम करते हैं तो आप अपने computer में ssd लगवा सकते हैं आप Amazon पे जाकर search करिएगा दोनों को sdd को औ सबसे पहले ssd काम करती जब सबसे fast काम करती ssd तो उसके बाद देखिए memory stick की बात कर रहे हैं USB memory stick यानि pen drive की बात हो रही है अब pen drive भी क्या है secondary memory और इसके अंदर भी आप data को permanent store कर सकते हैं ठीक है pen drive आप सब जानते ही होंगे ऐसे memory card होता है जो DSLR में फोन में यूज किया जाता है तो वो भी क्या secondary memory है तो secondary memory कुल मला के data को permanent store करने के लिए यूज में लाए जाती है और इसमें data permanent हमेशा के लिए store रहता है जब तक कि खुद आप delete ना कर दें या accidentally delete ना हो जाए तो data को permanent store करके रखा जा सकता है तो यह थी हमारी memory अब देखे friends एक type की memory और होती है जिसे cache memory का जाता है तो चली cache memory को भी समझे ताकि आपको बिल्कुल अच्छे से memory वाला chapter clear हो जाए cache memory high speed semiconductor memory होती है और यह CPU की speed को बढ़ाने में help करती है अब देखे इस memory का काम क्या होता है आपको काम को ध्यान से समझना है अब देखे friends कोई process है या कोई data है जिसकी जुरत बार-बार CPU को पढ़ रही है तो CPU कहां से data को access करेगा RAM से या RAM से data कहां जा रहा है CPU के पास जा रहा ह है या कोई program है या कोई process है वो कहां से RAM access कर पारी data को hard drives है तो कितना लंबा process हो रहा है CPU को अगर data को access करना है तो पहले उसे RAM से access करना पड़ेगा फिर वो RAM कहां से access करेगा hard drive से इसे क्यों के पास पीड़ेगा तो कुछ ऐसे टास्क है जिसे CPU के दुवारा बार बार किया जा रहा है या कोई प्रोग्राम से या कोई process है जिसे बार बार CPU को यूज में लेना पड़ता है तो वो program या process देखिए यहां पर cache memory में चले जाते हैं अब cache memory में कौन से प्रोग्राम और process जाकर store हो जाएंगे जो CPU बार बार यूज में लेता है तो वो क्या करेगा उन प्रोग्राम और process को RAM की जगह अपनी cache memory में store कर लेगा और वो direct कहां से access कर लेगा अपनी cache memory से कौन CPU तो उससे क्या होता है time बसता है time कैसे बचा CPU को पहले RAM से access करना data या program कहां जाकर store हो जाता है cache memory में और cache memory CPU के अंदर ही होती है तो वो फटा-फट से access कर लेता है उससे क्या होता आपके computer की यानि आपके processor की speed बढ़ जाती है CPU की speed बढ़ जाती है और आपका computer fast काम करने लगता है तो इसलिए cache memory जिस CPU की यानि जिस micro processor की cache memory जादा होगी वो costly ली आएगा अगर आप यह जानना चाहते हैं कि CPU में किस तरह की cache memory आती है तो आपको क्या करना है Amazon पे जाकर अलग-अलग type के processor को search करना है generation wise search करी जैसे core i7, 10 core processor, core i9 जितना आप lattice processor, जितना मेंगा processor search करेंगे Amazon पर तो आपको एक बात का पता लगेगा कि CPU के मेंगे होने के सा साथ उसकी cache memory ज्यादा आती है, यानि जितनी ज्यादा cache memory आपका CPU उतना fast काम कर पाएगा, क्यों कि जितनी ज्यादा cache memory होगी वो उतने ज्यादा programs और data को cache memory में store कर पाएगा, और जल्दी जल्दी यूज़दी use कर पाएगा, उससे processor की speed बढ़ जाएगी, तो जिस processor के साथ cache memory ज्यादा आती है, वो processor costly आते हैं, आप Amazon पर साच करेंगे, तो आपको ज्यादा cache memory वाले processor मिल जाएगे, तो ये memory costly होती है, तो मैंने आपको RAM के अंदर, static RAM के बारे में बताया था, static RAM का use cache memory के रूप में होता, ये बात मैंने आपको समझा दिया था, तो cache memory क्या होती है, एक नेक्स वीडियो में मैं आपको memory unit के बारे में बताऊंगा कि memory की सबसे चोटी unit कौन सी है, और सबसे बड़ी unit कौन सी है, अगर हम computer memory units की बात करें, तो computer memory units के अंदर memory की सबसे चोटी unit होती है bit, यानि bit को memory की सबसे चोटी unit कहा गया है, एक bit के अंदर या तो 0 आता या 1 आता तो यहाँ पर exam में question बनके आता है वो है कि memory की सबसे चोटी unit कौन सी होती है तो आपको याद रखना है memory की सबसे चोटी unit होती है bit इसके बाद जब 4 bits आपस में मिलते हैं तो क्या बनाते हैं 1 nibble यह भी आपको याद रखना है यानि 1 nibble equal to 4 bits और इसके बाद जब 8 bits या 2 nibble आपस में मिलते हैं तो क्या बनता है 1 byte यानि 1 byte equal to 8 bits या 2 nibble दोनों में से कुछ भी हो सकता है इसके बाद अगर 1024 bytes आपस में मिलते हैं तो क्या बनता है 1 kilobyte इसके बाद देखे 1024 kilobyte यानि 1024 kb मिलकर क्या बनाते हैं 1MB यानि 1MB इसके बाद देखिए 1024MB यानि अगर आपके पास एक pen drive है जो कि 1GB का है तो उसके अंदर आप 1024MB तक का data store कर सकते हो क्योंकि 1GB इकवल टू 1024MB इसके बाद आता है 1024GB मिलकर क्या बनाते है 1TB यानि अगर आपके पास आपके computer में 1TB के harddix है तो साडिक्स के अंदर आप 1024 GB तक का डेटा को स्टोर कर सकते हो क्यों क्योंकि 1TB एक्वाइट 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 योटा वाइट आपस में मिलते हैं तो रहां की वन योटा वाइट और इसके बाद अगर incapable यह को अगर है नहीं आप Ar holiness को אפ Rozum और 2 योटा वाइट आपको शोर्छा रखना है अब आपको इसे याद कैसे करना है देखिए वो तरीका मैं आपको बढ़ा दाओं आप ये तीन तो याद कर लीजिए उसके बाद देखिए एक हजार चोविस याद करना है आपको बस ये याद रखना है कि मेजरमेंट एक हजार चोविस आपने वन बाइट तक याद कर लिया उसके सिसका नीचे लिया यह एक osp jvi one joe v jv फेसे तो जालतर एक्जाम में यहां तक ने two-point मेहमोरी का मेजरमेंट के अदार भी तक terawatt केंदर ही जुज में आता है इससे उपर की hardix अभी available नहीं है एक normal computer के लिए अभी आपके computer में जो hardix लगी होगी या तो GV में लगी होगी या TV में लगी होगी उससे उपर की hardix आपके computer में नहीं होगी और आपने सुनी भी नहीं होगी लेकिन इससे उपर का measurement होता है यानि ये PB यानि पेटावाइट, एक्जावाइट, जेटावाइट, योटावाइट, ब्रॉंटावाइट, जियोबाइट होता है कैसे होता है वो चीज में आपको बता दाओ आपने Google servers के बारे में सुना होगा यानि आप Google को तो जानती है और YouTube को तो आप बहुत ही अच्छे से जानती है क्योंकि अभी आप ये वीडियो यूटूब पर ही देख रहे है अब यूटूब के बारे में आपको एक खास बात मालूम है कि यूटूब पर रोज लाखों वीडियो अपलोड होते है जिनकी को अपलोड हुए होंगे तो YouTube पर इन वीडियो को स्टोर करके रखने के लिए कोई स्पेस तो होगी अप क्योंकि YouTube एक वैप साइट है और एक वैप साइट किसी ना किसी कंप्यूटर किसी सर्वर से ही चल रही है तो YouTube का सर्वर यानि Google का डेटा सेंटर अगर आप देखना चा केलिफोर्निया के अदर काफी बड़े लार्ज एरिये में YouTube सर्वर फेला हुआ है और उन सर्वर स के अंदर भोस सारी चोटी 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 हाट इक्स लगा रही कि उन्होंने और जब आप बहुत सारी हाट इक्स अपस में मिल जाती है तो एक बहुत बड़ी मेमोरी की अब वो सकता है कि योटा वाइटो व्रांटा वाइटो योब वाइटो वो मुझे नहीं मालूम कि यूटब की अभी तक की मेमोरी कितनी है टोटल मेमोरी मैंने काउंट नहीं करी बट मैं आपको बात बता रहा हूं कि एक नॉर्मल हार्डिक्स यूटूब सर्वर में लगी ह लेकिन एक हार्डिक्स से वहाँ पर काम नहीं चलने वाला था इसलिए वहाँ पर बहुत सारी हार्डिक्स को लगाया गया है और एक बहुत-बड़ा सर्वर बनाया गया है क्योंकि इतना सारा डेटा स्टोर करना था और यह जो हम वीडियो वगेरा यूटूब पर अप्लो अब मान लिजे मेरा काम जो है वो 1 TV से नहीं चल रहा है, यह hardix फूल हो चुकी है, अब मुझे 4 TV के hardix लगानी है, तो मेरे पास option दो है, अगर 4 TV की single hardix एब लेवल है, जो की एब लेवल है, तो मैं क्या करूँगा 4 TV की एक और hardix लगा लूँगा तो ये वाली hardix तो मेरे computer में पहले ही थी 1 TV की फिर मैंने 4 TV और लगा ली तो अब मेरे computer की जो total space होगी वो कितनी होगी? वो होगी 5 TV क्यों? क्योंकि 1 TV और 4 TV मिलकर क्या बना लेंगे? 5 TV अब मैं क्या बोलूँगा? कि मेरे computer में कितनी hardix लगी हुए? 5 TV की मैं total बोलूँगा count करके उसी तरह YouTube server में भी बहुत सारी hardix लगी हुए है इसलिए वहाँ पर बहुत बड़ी data को store किया जा सकता है ठीक है? वहाँ पर upgradation होता ही रहता है तो friends यह थी computer की memory unit अब friends हम सबसे पहले बात करेंगे computer hardware की hardware is the physical components of a computer that can be seen and touched इसका मतलब होता है कि computer के वह सभी physical component जिसे आप देख सकते हैं जिसे आप छूँ सकते हैं क्या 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 लाते हैं? hardware क्या लाते हैं अब आप किसे देख सकते हैं किसे चूँ सकते हैं आप सभी computer parts को चूँ सकते हैं जैसे keyboard, mouse, monitor, printer, speaker आप इने क्या कर सकते हैं? चूँ सकते हैं और साथे आप इने देख भी सकते हैं तो जितने भी मैंने आपको input, output, devices पढ़ायते हैं वह सभी किस के अंदर आते हैं? hardware के अंदर आते हैं अब हम बात करते हैं software की तो software की definition क्या होगी? Software is a set of programs that we can only see, can't touch मतलब computer की वो programs जिसे हम cable देख सकते हैं चूँ नहीं सकते हैं तो वो क्या केलाएंगे? Software केलाएंगे आप देखेए friends जो software होते हैं वो two types के होते हैं एक होता system software, एक होता application software अगर हम सबसे पहले बात करें system software की तो system software की definition होगी The system software is a design to operate and control computer मतलब system software को केवल design किया गया है computer को operate करने के लिए और computer को control करने के लिए बोरी जो system software होते हैं computer के main software होते हैं अगर आपके computer में system software नहीं है तो आपका computer स्टार्ट इनहीं होगा तो कौन से होते हैं system software अगर हम example की बात करें तो system software के अंदर हम रखते हैं operating system को अब operating system बनाने वाली बहुत सारी companies है उनके बहुत सारी operating system आते हैं कुछ मैं आपको top companies के operating system के बारे में बताता हूँ जैसे Microsoft company की तरफ से आने वाली Windows operating system के अगर हम बात करें system software का एक्जामपल है क्योंकि ये computer के main software होते हैं और इनके बिना computer को चलाया नहीं जा सकता तो operating system में हमने सबसे पहले बात करी थी किसकी Microsoft की तरफ से आने वाले Windows की ऐसी Apple company भी अपने Apple के computer के लिए क्या बनाती Mac operating system बनाती है ऐसी Google company भी operating system बनाती जिसका नाम है Android तो अगर आप अपने phone से Android को अटा दे यानि Android operating system को अटा दे तो क्या आपका phone काम करेगा नहीं करेगा वो एक hardware बनके रे जाएगा तो without software hardware काम नहीं करता तो Android क्या है operating system है तो ये सबी example है operating system के और operating system system software का example है अप फ्रेंड्स हम बात करते है application software की application software are designed to do a particular work इसका मतलब यह है कि ये software के वन वही काम करेंगे जिनके लिए उन्हें बनाया गया है इसके आप दूसरे type का काम नहीं ले सकते जैसे कि देखिए मैं आपको ये example देता हूँ कि school में जो fee management के लिए software use में लाया जाता है वो software उस school के लिए fee को management करने का काम करेगा जिसके लिए उस software को बनाया गया है मतलब जिस school के लिए उसको बनाया गया है वो इस school के लिए fee को management करेगा student की receipt को print करेगा अब अगर कोई चाहिए कि उस software को जो school में fees management का काम कर रहा है उस software को किसी medical store में bill management के लिए यूज में लाए मतला receipt बगरा प्रिंट करने के लिए यूज में लाए तो ऐसा नहीं होगा क्योंकि वो school के लिए जो software बनाए वो केवाल school के लिए ही काम करेगा तो ऐसे सभी software जो किसी particular type का काम करते हैं वो सभी application software में आते हैं जैसे मैं आपको और एक्जामपल भी देता हूँ जैसे MS Office अपने MS Office में Word, Excel, PowerPoint पे काम किया होगा जैसे अगर किसी को Office में कोई काम करना है तो वो वो एक्सल PowerPoint में करेगा अब अगर किसी को accounting करना है तो वो tally में करेगा किसी को MP3 सोंग सुनना है तो वो MP3 player में सुननेगा किसी को वीडियो देखना है तो video के लिए different types के player है तो आप जैसे बात समझेए किसी को accounting का काम करना है तो वो tally में ही करेगा ना कि MP3 player में करेगा क्यूंकि MP3 player का काम है केवल MP3 song को सुनाना और accounting करने वाला काम टेली में ही हो सकता है वो दूसरे software में नहीं हो सकता जो facility टेली देती है वो टेली में ही होगा तो किसी particular type के काम को करने वाले software सभी किसमें आते हैं application software में आप ऐसे भी कह सकते हैं कि system software यानि operating system कम्प्यूटर में install करने के बाद जो भी software आप extra computer में install करते हो किसी भी काम को करने के लिए चाए वो video editing हो चाए video recording करने के लिए हो वो सभी software किसके अंदर आएंगे application software के अंदर आते हैं अब देखे friends वैसे तो software के बल दो ही type के होते हैं system software और application software यूटिलिटी वार आपको एक type और सुनने के लिए मिल सकता है वो ही utility software तो utility भी एक software का type है बत वो application software में count होता है utility software अब utility software कौन से होते हैं ऐसे software जो system software और application software के लिए protection का maintenance का का काम करते हैं ठीक है रख रखाओ का का काम करने वाले जो software होते है वो utility software के लाते हैं जैसे antivirus अब antivirus वेसे तो application software ही है बट चाहें तो इसको अलग से हम एक utility software के टेगरी इसमें रख सकते हैं antivirus का का काम क्या होता है protection करना virus से system software को बचाना application software को बचाना तो protection और maintenance परपस से जो software काम मिली जाते हैं वो utility software के लाते हैं अब देखें friends एक important बात जान लीजिए hardware विना software काम का नहीं है software विना hardware का नहीं है जैसे मैं आपको एक basic सा example देता हूँ कि जो laptop होता है उसके अंदर wifi receiver inbuilt आता है मतलब आप laptop परसेस करते हैं उसके साथ उसके अंदर एक wifi receiver लगा होता है आप अपने mobile का net wifi receiver पर्चेस करना पड़ता है आप Amazon Flipkart पर जाके सर्च कर सकते हैं wifi receiver छोटा सा Bluetooth जैसा होता है उसे USB में लगा दिया जाता है तो वो एक hardware होता है जिसे आप देख पारें जिसे आप छूँ सकते हैं वो क्या है hardware है उसे आपने desktop में लगा दिया पर वो लगाने के बाद काम नहीं करेगा वो आपके mobile के साथ connect नहीं कर पाएगा क्यों नहीं कर पाएगा क्योंकि उसको लगाने के बाद आपको अपने computer में एक software डालना पड़ेगा वो software उसी के साथ आता है उसके साथ एक छोटी सी disk आईगी CD आईगी CD से आपको उसका driver डालना पड़ेगा यानि उसका software इंस्ट्रोल करना पड़ेगा तो जो drivers होते हैं जिनकी help से computer में difference काम होते हैं जिसे sound driver, VGA driver तो यह सभी क्या हैं computer के software ही हैं तो इसका मतलब यह हुआ कि hardware विना software किसी काम कानी है और software विना hardware किसी काम कानी है जैसे मानलो software तो आपने इंस्ट्रोल कर दिया Wi-Fi Receiver का बट वो hardware device काम नहीं कर रहा तो फिर आप अपने mobile से desktop को connect नहीं कर पाएंगे तो आपको बात समझ में आगी ऐसे काफी सारे device आते हैं जिनके साथ उनका software आता है अगर software इंस्ट्रोल नहीं करेंगे तो hardware काम नहीं करेंगा और अगर hardware खराब हो गया तो software को आप काम में नहीं ले पाएंगे